आपने दुनिया का सबसे बड़ा जंगल, एमेजोन का नाम तो सुना होगा, अगर हम पृत्वी की बात करें, तो आमेजन का जंगल हमारे पृत्वी का हार्ड है, मिन्स हमारे पृत्वी का 20% ऑक्सिजन आमेजन के जंगल से ही प्रिड्यूस होता है, आइए जानते हैं प्रिड्यका के देश आ जाते हैं, इसके बात आ जाता है, और इसके बात आ जाएगा ब्राजिल, और ये आप जो देख सकते हैं यह हिस्छे को ये है अमेजोन के जंगल, तो चलिए इस जंगल को अभक्रीब से जाते हैं, व्राणustन का जंगल एक नहीं बलकि 9 देशों में फैला हुआ है इसका सबसे बड़ा भाग ब्राजिल में 60% पेरू में 13% कॉलंबिया में 10% इसके बाद और भी 5 देशों में फैला हुआ है क्या आपको पता है अमिजन का जंगल में लगवक चार अरब से भी ज्यादा वुरिच है और यह पेड इतने बड़े और घने हैं कि य के लिए अमिजन के जंगलों से ही आता है क्या आपको पता है अमिजन का जंगल का कुल छेतरफल लगवक 5.6 मिलियन स्क्वाइर किलो मीटर है जो की हमारे भारत दिसके कुल छेतरफल से भी ज्यादा है आप समसकते हैं कितना बड़ा जंगल है अमिजन का जंगल जो पूरे प्रिथवी का लगवक 4% हिस्सा में फैला हुआ है और क्या आपको पता है Amazon नदी दुनिया का दुसरा सबसे बड़ा नदी है अगर पानी की स्टोरेज के बात करें तो Amazon दुनिया का सबसे बड़ा नदी है क्या आपको पता है दुनिया का 20% डीभर Amazon के नदी में चागर मिलती है और 12 के दिनों में जब ये नदी में पूरा पानी स्टोरेज हो जाता है तो कहीं कहीं नदी के चोड़ाई इतनी जादा बढ़ जाती है कि नदी के इस चोर से उस चोर का पता ही नहीं चलता है लगता है कि हम कोई ओशियन देख रहे हैं जिसका छोर पता ही नहीं चलता है क्या आपको पता है Amazon के जंगल में लगबग 17,000 से भी जादा केवल पेड़ के परजाती पाए जाती है क्या आपको पता है यहाँ पर 35,000 से भी जादा केवल कीड़े के परजाती पाए जाती है और क्या आपको पता है Amazon के जंगल में 5,000 से भी जादा मचली के परजाती पाए जाती है और आपको यह बात जानकर आश्रे होगा कि इस जंगल में 3000 से भी ज़्यादा केवल स्पाइडर की प्रजाती पाई जाती है अब हम बात करते हैं अमेजन के जंगल में पाई जाने वाले कुछ खतरनाक जीव जनतु की बुलेट एंट एक ऐसी चीटी है जो बहुत ही छोटी होती है आपने चीटी तो बहुत सारे देखे होगी लेकिन बुलेट एंट जैसे चीटी नहीं देखी होगी यह देखने में बहुत ही छोटा होता है लेकिन इसका डंक बहुत ही खतरनाक होता है इस चीटी का काटना किसी गोली के लगने के समान होता है इसलिए साइद इससे bullet end कहा जाता है इसके काटने से बहुत असानिय दर्द होता है जिससे सहन करना बहुत ही जादा मुस्किल होता है इसके काटलेने से बहुत तेज बुखार भी आ जाता है इसलिए इससे bullet end चेटी कहा जाता है ये अमिजन के जंगल में बहुत ही जादा मात एक जहर पाए जाता है या कई कलर में पाए जाता है और यह बारिसों के दिनों में सबसे ज्यादा दिखाई देती है अस्थानिये लोग या तूरिस यहां जब घुमने जाते हैं तो यहां तो यहां इस मेड़क को देखते ही बहुत दूर हो जाते हैं क्योंकि यह मेड़क ब इतना ज़्यादा बड़ा एनोकॉंडा नहीं पाया जाता है अमिजन के जंगल में एनोकॉंडा साप पाया जाता है लेकिन उसकी लंबाई लगववर 30 फीट से 40 फीट होती है जिसका जहर तो नहीं होता है लेकिन ये बहुत खत्रनाक होता है ये चोटे बड़े जानुरा को निगल के ही खा लेता है और ये एक बार अगर कोई जामनार को निगल के खा ले तो लगभग महीनों भर ये बिना खाये रह सकता है और ये ज़्यादा तर दलदली अस्थान या पानी वाले अस्थान में पाया जाता है क्या आपको पता है अमिजन के जंगल में एक ऐसी नदी है जिसका टेंपरेचर लगभग 110 डिग्री सिंटिग्रेट है जिसमें कहीं कहीं पानी उबलता हुआ भी दिखाई देता है यहां का पानी बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है यहां का कुछ जंजाती लोग अगर किसी जंजाती के वासी की मौत हो जाती है तो यहां उस बोडी को जलाने और दफनाने के बज़ा या इस नदी में बोडी को डाल देता है कुछ जंजातीों का मानना है इस नदी को स्वर्ग का द्वार भी कहा जाता है 5. अमिजन के जंगल में सबसे खतरनाग जानवर घूनी जगवार को माना जाता है यह एक परकार का तिन्वा का प्रजाती का जानवर है जो बहुत ही फूर्तिला होता है इंसानों से दूर रहता है और यह जानवरों को ज़्यादा सिकार करता है 6. क्या आपको पता है अमिजन के जंगलों में एक एगल पाय जाता है जो बहुत ही खतरनाग होता है इसका साइज बहुत ही बड़ा होता है और इसका किवल पंक की लंबाई 3 फिट से भी चादा होती है इसका वजन 5-6 किलो तक होता है और यह अपने वजन से दुगना वजन पकड़ कड़ उड़ सकता है जिसके कारण यह इसका फैवरिट सिकार बंदर माना जाता है और यह बड़े जानोरे के बच्चों को सिकार भी करता है यह बहुत ही खतरनाग होता है लेकिन यह प्रचाती अब धीरे-धीरे लुप्त हो रही है दोस्तों तो कैसा लगा आपको यह अमेजन का जंगल कॉमेंट करके जुरूर बताएं साथ ही हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ ही बेल आइकोन को भी प्रेस कर ले ताकि हमारी चैनल पे आने वाले वीडियो कोई भी आप मिस ना कर ओकी दोस्तों तब तब के लिए चैहिन फंदे मातर